मैं दॉक्टर सीमा सोरल वरिष्ट व्याख्याता अर्थशास्र जानकी देवी बजाज राज के कन्या महविद्याले कोटा यूनिवर्सटी आज आपके सम्मुख मांग की लोच के बारे में आपको विस्तार से बताना चाहती हूँ मांग की लोच अर्थशास्र के उभोग वाले जो पोर्शन है उसका एक बहुत महत्वपोर्ण भाग है जब हम मांग का नियम पढ़ते हैं तो मांग का नियम तो मांग और कीमत के संबंध में जब की कीमत स्वतंत्रचर है और मांग एक निरभरत अत्व है उसके बीच में उनका संबंध बताता है qualitative statement है मांग का नियम लेकिन मांग की लोच कीमत और मांग का एक quantitative या गणात्मक कतन है अब हम देखते हैं कि Elasticity of Demand कितने प्रकार की होती है, मांग की कीमत लोच पहली, मांग की आये लोच, मांग की तिर्ची लोच और विज्यापन की मांग की लोच. मांग की लोच के सम्मंद में सबसे पहले Elasticity of Demand अगर हम देखें, तो इसका मतलब यह है कि कीमत में परिवर्तन होने पर मांग में कितना परिवर्तन होता है, यह अनुपात हम मांग की लोच के माध्यम से समझाते हैं. मांग की लोच का जो पहला कथन है, वो है मांग की कीमत लोच. मांग की कीमत लोच का मतलब है कि कीमत में परिवर्तन होने पर मांग में कितना परिवर्तन होगा, यानि इसको हम इस प्रकार से इस फॉर्मूले के माध्यम से एक्स्प्रेन करते हैं. P यानि उसकी प्रारंभिक कीमत, DP यानि उसकी परिवर्तन, quantity of demand यानि मांग की प्रारंभिक मात्रा और DQD का मतलब है मांग की मात्रा में परिवर्तन. तो जब हम मांग की कीमत लोच को देखते हैं, तो हम उसको कई प्रकार से उसका अध्यान करते हैं. उसमें पहला तरीका है जिसको की प्रतिशत विधी कहते हैं, आनुपातिक विधी कहते हैं, जिसे की flux ने प्रस्तुत किया था. फ्लक्स नहीं बता है था कि मांग की कीमत लोज बराबर होती है मांग की मात्रा में प्रतिशत परिवर्तन बटा कीमत में प्रतिशत परिवर्तन या मांग की मात्रा में आनुपातिक परिवर्तन बटा कीमत में आनुपातिक परिवर्तन मांग की कीमत लोच को मापने का जो दूसरा तरीका है वो है बिंदु विधी का मतलब होता है कि जब कीमत में इतना नगलने सा परिवर्तन होता है जैसे 5 पैसे, 25 पैसे, 50 पैसे तो जो मांग है उसमें बहुत नगलने सा परिवर्तन होता है तो वो दोनों बिंदु आपस में म बिंदू विधी कहते हैं, एक विधी होती है, मांग की कीमत लोचको मापने के लिए, हम एक व्यविधी का भी सहरा लेते हैं, जिसे की मार्शल ने प्रसुत किया था, और मार्शल ने बताया था, कि मांग की कुल व्यविधी है, अगर कीमत में परिवर्तन होने पर हमारा व्य उतना ही रहे, यानि elasticity of demand is equal to one, तो वो वस्तु हम उसको आरामदायक वस्तु कहते हैं, अगर कीमत घटने पर हमारा व्याय घट जाए, यानि elasticity of demand is less than one हो, तो वो वस्तु हमारी आवश्यकता वाली वस्तु, necessity, commodity होती है, अगर कीमत घटने पर हमारा उस commodity पर होने वाला व्याय ब elasticity is more than one, और ये वस्तु हैं, विलासिता पोर्न वस्तु हैं, मांग की कीमत लोच को नापने का जो अन्य तरीका है, वो है मांग की चाप लोच, मांग की चाप लोच को मापने का जो तरीका है, उसका फॉर्मूला है, change in quantity demanded, बटा, यानि मांग की मात्रा में परिवर्तन, बट कीमत में परिवर्तन, बटा, प्रारंभिक कीमत प्लस नई कीमत, इस फॉर्मूले की मदद से हम मांग की जो चाप लोच है, उसको माप सकते हैं, यानि चाप लोच का सहरा तब लिया जाते है, जब काफी ज्यादा कीमत में परिवर्तन हुआ हो, और एक विस्तार से परिवर price elasticity of demand को किस किस प्रकार से नापते है अब price elasticity of demand की कई degrees होती है जैसे यह जो diagram है यह price elasticity of demand की infinite होने की condition बता रहा है यानि कीमत में नगरने परिवरतन होने पर भी या 0% परिवरतन होने पर भी मांग में अचानक से कमी आ जाना या बढ़ जाना यह हमारा price elasticity of demand infinite होने का diagram है दूसरा diagram हमने लिया जब price में कितना भी परिवर्तन हो जाए मांग उस वस्तु की उतनी ही रहे तो इसको हम elasticity of demand zero यानि in elastic demand भी इसे हम कहते हैं यह तीसरा diagram जो है elastic demand कर बता रहा है जो यह बता रहा है कि elasticity of demand 1 एकाई से ज्यादा है यानि आप देखे कीमत में P1 P2 परिवर्तन हो रहा है लेकिन उससे ज्यादा मात्र में Q1 Q2 उससे बड़े आकार का एक एरिया है तो कीमत की तुलना में जो हमारी मांग है उसमें ज्यादा परिवर्तन होता है इसको हम elastic demand कहते है यानि इसको हम यह भी कह सकते है कि elasticity of demand is more than one यह देखे ऊपर वाला जो कर्व है वो कम elastic है नीचे वाला जो कर्व है वो ज्यादा elastic है इस प्रकार से हम दो कर्व की भी तुलना हम elasticity of demand के संदर में कर सकते हैं अब यह देखे मांग के बिंदू लोच को मापने का तरीका इसमें बताया गया है मांग के बिंदू लोच को नापने का तरीका होता है कि जिस भी बिंदू पर हम यह मांग वक्र है मांगवक्र अगर जीधी लाइन के रूप में न होकर कर्व के रूप में हो तो उसके किसी भी बिंदू पर अगर हम मांग की लोच नापना चाहते तो उस पर एक हमें सपर्शे रेखा, टेंजेंट डालना पड़ेगा और फिर हम उस बिंदू से नीचे का बिंदू बटा उस बिंदू के ऊपर का बिंदू यह हम देखते हैं यहां पर देखे आप मांग की लोच को नापने की बिंदू विधी के माध्यम से हम यह देख रहे हैं कि जैसे यह जो बीच का बिंदु है यहाँ पर निचला भाग बटा उपर का भाग बराबर है तो इस बिंदु पर Elasticity of Demand 1 है उपर आप देखिए उपर Elasticity is greater than 1 है क्योंकि निचला भाग जादा है क्यों निचला भाग बटा उपर का भाग करके हम इस प्रकार से नीचे के हिस्से में देखिए उपर के हिस्से में इस प्रकार से मिलासिसिटी निकाल सकते हैं यह rectangular hyperbola curve है, rectangular hyperbola वो curve होता है, जिसके हर बिंदू पर area under the curve होता है, वो समान होता है, income elasticity of demand का मतलब है, मांग में अनुपातिक परिवर्तन बटा, आय में अनुपातिक परिवर्तन या प्रतिश्यत परिवर्तन, जिसको हमने इस formula के माध्यम से बताया, इसके बाद हम देख रह price elasticity of demand होती है, वह price के जगे हम income लिख लेंगे और नीचे quantity demand लिखेंगे और उसी प्रकार से सारी चीज़ें आ जाएंगे, inferior goods और normal goods और superior goods, यह तीन प्रकार की goods होती है, superior goods जिसमें income में change बढ़ने पर मांग बढ़ जाती है, उस वस्तु के inferior goods, वो goods होती है, जिसमें उस वस्त elasticity of demand हम इस प्रकार से निकाल सकते हैं, अब यह देखे, income elasticity है, पहले हमने नीचे दिखाया है, यानि income बढ़ने पर उस वस्तु की मांग घट रही है, normal goods में एक सीमा तक income बढ़ने पर उसकी मांग थोड़ी सी बढ़ती है, बाद में वो income का ज्यादा proportion उस पर खर्च नहीं कर मदद से हमने inferior good, basic good, यहाँ पर income है, income के साथ उसको associate किया है, यह inferior goods का demand है, जो की income के साथ उसकी negative relationship बताता है, इसके बाद आती है cross elasticity of demand, cross elasticity of demand का मतलब एक वस्तु की कीमत में परिवर्तन का, दूसरे की वस्तु की कीमत में परिवर्तन के साथ प्रभाव देखा जाता है, percentage change in quantity of a demanded और percentage change in the price of b, यह cross elasticity of demand है, यह हमारे cross elasticity of demand के diagrams है, इसके बाद advertisement elasticity of demand का formula है, percentage change in the quantity demanded upon percentage change in the spending on a, यानि विज्यापन पर किये गए वैसे quantity demand में जो परिवर्तन आया है, उनका जो ratio है, आनुपात निकाला है, जाता है, उसे हम advertisement elasticity of demand केता है.